मेरा व्या एक अमीर खांदान वीच होया सी इस कारके मैं खुश सी कि सारी जिंदगी मैं अपनिया ख्वाशां अदूरियां राके जिंदगी गुजार रही सी मेनू पैसे दी कदर केमत चंगी तरह पता सी जदू मेरा व्या अमेर खांधान वीच होल लगया ता मैं अपनी मा पे ओदनू कोई सवाल नहीं से किता बस मेनू ता इस गल्दी खुशी सी कि मैं जेल जो निकल के एक वड़े महल वीच जाके अपनी खुशियां पर इस जिन्दगी जीमांगी व्यादा दिन आगया ते मेरे सोरे परिवार बहुत ज़्यादा अमीर से ब्रात गजवाज के आ रही सी मेरे कारवाले दमू सेरी नाल्ट क्या होया सी मैं उस दा चेरा नहीं देख सकी फिर व्या करकी मैं अपने सोरे कर आ गई मैं अपने सोरेंदे करनों देख दी रह गई उप बहुत वड़ा थी सोना सी बस हुण मेनू अपने पती धा चेरा देखन दी काली सी क्योंकि व्यातों पहला किसे ने मेनू उस दी फोटो थक नहीं सी दिखाई मेरा स्वागत भी मेरी सास ने किता सी मेरे कमरे विच भी मेनू अपनी सास लहके गई सी मेनू लगया कि शायदे रसमदा को हिस्सा होवेगा फिर मेरे पती नाल बठा के कुछ रसमा किती यं गईया पर हजे भी मेरे पती ने चेरा सेरे विचलो काया होया सी पर मैं उसे जगheroate बहुत देर बैठी रही, ना मेरी सास थे, ना मेरा पती मेरी कुर आया, अपने दिमाग विछ बहुत कुछ सोचन लग बई, कुछ टाइम बाद मेरी सास मेरे कुर आयी ते मैनू कहन लगी, पुत मेंनू पता है कि तेरे दमाग विच की चल रहा है तू ए ही सोच रही हुएंगी कि तेरा पती हजे तक तेरे कुल क्यों नहीं आया मेरी सास केंदी बस मैं एना चौन दी हां कि तेनू किसे दी नजर ना लग जावे मैं तेनू तेरे पती कुल जुरूर पे ज़ांगी पर सही समा ओन ते तू अपने कपड़े बदल लाते अराम नाल सोजा मेरी सास मेंनू बहुत साफ दिलते समझदार लगी फिर मैं अपने कपड़े बदले थे हाथ मूत होता ती मीनू पता ही नी चल्या की कदो मीनू नीदा गई जुद में सवेरी उठी तानना हाथों की अपने सास दे कमरी विच गई मेरी सास मेनू कैंदी पुत त्यार हो जा मूँ दिखाय दी रस्म करनी है ने चंगी तरह त्यार हो गी ते मैं बहुत खुश सी की पैनल ली वदिया वदिया कपड़े ते गयाने मेनू मिल रही सी सारे मेनू मिलन आय क्पर सारे मेनू योँ देख रही सी की जीमे मैं कोई अजुबा हो म सारे मेननू तरस दिया नजरानाल देख रही सी मेननू नहीं पता लग रहा सी कि एमें क्यों कर रही हन फिर मेरी सास मेननू अपने कमरे विच बठाकी चली गई अजे तक वी मेरा पती मेननू नहीं दिख्या सी मेरी सास केंदी परम भी तेनू देखनली बहुत काला है बस जदो तक पंडती दसी होई पूजा नहीं होंदी उदो तक तुसी दूजे नू नहीं देखना मैं सास दी गल सुन के चुप हो गई पर मेरा किसे भी तरांदा कोई पूजा करंदा मान नहीं हो रहा जी क्योंकि तिन दिन हो चुके सी पर हजे तक में नू अपने पती नू नहीं देख्या सी उस नाल कोई गल नहीं कीती दिन विच तिन वार पूजा कर दे ते रात नू जदो पूजा होंदी तो उस तो बाद मेरी सास में नू कुछ खान ली देंदी पिर में नू नीद आचान दी पर नीद विच में नू यू महसूस हो रहा सी की जी में कोई मेरी कुछ ओंदा है फिर मैं सूचे आज पता करके रहांगी ए मीरा वहम है या सच मुछ मेरे कोई हुन्दा है अगली दिन जोद मैं पूझा कर रही सी मेरी सासने मैंनू जूस लेा के दिता केंदी पूझा करके जूस पी लई मैं कहा कि मेरा मन नहीं है बाद विच पी लवांगी मेरी सास नो भी शायद शाकों गया सी कि मैंनो ना दिया हरकतां पता लग गया हन क्योंकि आज मैं जूस नहीं पिता सी ते ना ही कुछ खादा सी जिस कारण मैंनो नीद नहीं आरी सी ते मैंनो देख क्यों बेचैन हो रही सी पर मेनों समझ नहीं आ रहे सी क्यों की करना चौन दी है फिर मेरी सासिक चादर लेकि आई ते कैंदी पूजा करदे वक्ते चादर अपने द्वाले लपेट लई मैं सोचया कि चलो कोई गाल नहीं, चादर ही ता है पूजा करन लगी ते मेंनू पता इना चल लेया मैं पूजा करदे-करदे कदो सो गई सवेरे मेनू बहुत अफसोस होया कि मैं कुछ भी पता नहीं कर सकी अगले दिर मैं जल्दी सोण दा बहान ना लाके कमरे विछ पै गई ज़़ो मेरी सास नो येकीन हो गया मैं सो गई हां तो थोड़ी देर बाद कोई मेरे कमरे वीच आया ज़़ो मेरे महसूस होया कि कोई मेरे कोल आ रहा है ता मैं एकदम अक्खा खोल ले हैं ता उसे इंसान नू देखके मेरी होशूट गई, मैं कमरे तो बार पाज गई, मैं नू जगदी होई नू देखके मेरी सास हैरान सी, फिर मैं अपनी सास नू पुछया तुसी मेरे नाल एड़ा वड़ा तो खक्यों किता, मेरी सास कहन दी पूत मेरा तेनू तो खदेन दा हत्र सब कुछ किता है, ए सब कुछ जानन तो बाद मेरा उसका अर्विचिक पल भी रुखना ना मुम्किन से, मैं अपना समान पैक कीता ते जदो में कर तु बाहर आउन लगी, ता मेरी सास ने दसया कि तेरे मापयों नू सब कुछ पहला तो ही पता सी, ए सुन के मैं हैरान हो गई, मैं सोचया मेरे मापयों वी लालची निकले, जुद मैं अपने पेके कर गई ता मापयों नू जाके पुछया, ता उनना कहा कि हाँ, उनननू सब कुछ पहला तो ही पता सी, पर ओ मजबूर सान, क्योंकि उनना धी एननी हैसियत नहीं से कि मेरा व्या कर सकन, मेरी मा आने क्या क्यों पले मान्स इंसान हां, तिनू बहुत खुश रखेंगे, ते तु बहुत खुश रहेंगी, एनने नू मेरी वड़ी पैन कार आ गई, शायदो अपने कारवाले ना लड़की आई सी, मैं उसनू क्या कि तेरे कारवाला ता एनना सोना है, फिर तेनू अपने स बोच बन गईयां सी, मैं होन सोच रही सी कि जो हर रात मेरे कमरेच ओंदा सी, आखर सी ता मेरा पती ही, फिर मेरे मन वीच आया कि शायद मैं अपने माप्यों नाल गलत कर रही हैं, सकल सूरत ना रबदी देन है, इस विच की से दा कीक सूर, मेरी सासने वी ता अपने आपना समान पेक कीता, य अपने सौरे चले गई, मेरी सास ते मेरे कार्वाले ने में तो माफी मंगी, असी तेरे नाल गलत कीता है, तेरा विष्वास तोड़ेया, पर मेरी सास ते कार्वाले ने किया कि अची तेनू खोश रखन दी पूरी कोशिश करांगे, मैं वी परम ते सासनों माफ कर देता होण मैं अपने सोरे परिवाट वीच बहुत चंगी जिन्दगी जी रहिया एक साल बाद साडे कार एक बहुत प्यारी जही बेटी ने जनम लेया मेरे पती ते मेरी सासने मेरी बहुत सेवा कीती किसेवी चीज़ दे कोई कमी महसूस नहीं होण देती होण मेंनों समझ आ गई से के इंसान दा किरदार ते सोच वदिया होवे ता रांग गुरूप कोई माइने नहीं रखदा ते पर मातमा दे शुकर गुजा रहा कि उसने मेरे जन्दगी विच मेरे पती नों पेजया जो हार तरहनाल मेरा ख्याल रखता है ते कि चंगा जीवन साथी भी है कहानी सुन ले तो हड़ा तानवाजी